जैहिन दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपकी अपने यूटूब चैनल ट्यूशन घर ओफिशिल में आज की इस वीडियो में हम SSC CPU SI के जो एक्जाम हुए हैं 2023 में उसके प्रेवियस येर के कोश्चन को लगाने जा रहे हैं इस सेशन में जो एड रहेगा चुकि आपको पता है कि ये चैनल टोटली डेडिकेटेड है इंग्लिस ग्रामर और इंग्लिस के चैप्टर्स को लेके तो आप जिस भी एक्जाम का प्रेपरेशन कर रहे हो एससी के रिलेटेड कोई भी एक्जाम उन सारे एक्जाम में ये यूजफुल रहेगा फिरहाल ये जो प्रेवियस येर पेपर है वो एससी सीप्यो एससाई के एक्जाम से है 2023 का हर कोश्चन के साथ आप इस तरीके से देख पाऊगे ताकि आपको ये क्लियर है यहां यह हमें अपडेटेड कोश्चन कराये जा रहे हैं कोई पहले बहुत पुराने कोश्चन नहीं है ठीक है तो इस कोश्चन के साथ हम सीखेंगे क्या इस सेशन में हमने एरर और आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी क्लासेस कम्प्लीट कर सकते हैं आए यहां पर हम लोग चलते हैं कुश्चन हमारा स्टार्ट हुआ है वी फीड ओके दा हॉर्स ओट्स ओट्स मतलब कुछ खाने के चीज़ें ठीक है फॉर अवीक विकॉज इट हैड इटन ऑल दा है अब हे की मिनिंग अगर आप देखोगे तो हे की मिनिंग होती है सूखी घास ठीक है सूखी घास सारा क्या किया है गोड़े ने खा लिया तो उसको मैंने क्या क्या है ओट्स भी खिलाया फॉर अवीक एक सब्ता के लिए अब देखो इसमें हमसे पूछ रहा है कि हमें पार् खिला है क्योंकि उसने सारी सूखी घाल से खा ले थी अब आप सोचो कि क्या होना चाहिए यहां को फीड लिखा है फीड के बारे में आपको बता दूं फीड का फॉर्म होता है ठीक है फीड मतलब होता है खिलाना अब फीड के फॉर्म को आप देखोगे तो सेकेंड फॉर्म होता है fed third form भी क्या होता है दोस्त fed तो जब यह past की बात कर रहा है बहुत basic basic से error पूछेगा है बहुत डरने की बात नहीं है कि cpsi में अरे भाई cpsi का English है कुछ नहीं है भाई सारा English common ही होता है ससी के exam में तो आप इसमें गलती खोच के दोगे आप कहोगे सर जो पार्ट गलत है question का वो यह वाला हिस्सा गलत है वो यह वाला हिस्सा क्यों गलत है क्योंकि इसमें हमें दे रखा है वोफ की first form और हमें यूज करना वोफ की second form क्योंकि यह पूरी कहानी past की की तरफ है clear मेरी बात आपको अगले question की तरफ चलते हैं इसी तरीके से पूरा explanation आपको मिलेगा आपको भी अच्छा लगेगा solve करके अच्छा भी feel होना चाहिए जब भी आप question लगाए अब हम second number question की तरफ है यह हमारे पास एक improvement का question है लेकिन इसमें देखो idiom एक fit होके चला आया मैं आपको दिखाता हूँ यह idiom के बारे में क्या कर रहा है कि substitute करना है पहले क्या होता था पहले आपको जो idiomatic लिखा रहता था पहले जो इंप्रूमेंट के थे उसमें rules भी पूछता था अब इन्होंने एक नया pattern भी add कर दिया ह है कि उसमें idiom भी लगा दो और फिर पूछो कि बताओ idiom एक सही सा कौन सा होता है तो किस idiom को कैसे बोला जाता है या उसका meaning लिखके फिर पूछ लेगा कि कौन सा idiom इसमें लगे गा इसके लिए ठीक है तो आपको बहुत जादा aware रहने के जरूरत है idiom type का भी पूछता है और बाकी rules तो पुछता ही पुछता है अब यह हमारे पास question है कि बोत नितिन and उदय are of the same interest कहरा कि दोनों क्या है same interest के हैं same mail जोल के हैं तो आप बहुत अच्छे से एक idiom learn करके रखे होगे words of the same feather याद किया कि नहीं ये वला एडियम आपने याद किया होगा words of the same feather का मतलब ह होता एक जैसा ओना ठीक है Words of the same feather का मतलब होता एक जैसा ओना एक जैसा interest भी होना ठीक है अप लग याद करोगेON क्या होता है एक होती है आप भी इसको pause करके क्या किया करो, solve क्या करो, अपने answer जरूर बताया करो, ठीक है, अब एक question आपका error, ध्यान रखना, इसमें हमने क्या किया, error को add किया, improvement को add किया, और fill up को add किया, ऐसे SSC CPU 2030 का जितना भी paper हुआ था, सारा ही question मैं English का आपको कराने वाला हूँ, तो लखके करि ठीक है, they will not attend the event as they are going away at end of April, ठीक है, कह रहा है कि they will not attend the event, event को भी लोग क्या करेंगे, attend नहीं करेंगे, as they are going, जैसा कि वे जा रहे हैं, going away, जा रहे हैं, at end of April, अपरेल में जा रहे हैं, ठीक है, तो देखो, यह जो एक line लिखी है, at end of April, यह एक सही, कह सकते हो, सही expression नहीं है लिखने का, जबकि सबसे suitable लिखने का क्या होता है, देखना मैं यहां लिख रहा हूँ, add the end of, ठीक है, add the end of, यह line बोली जाती, जो एक point of time दिखाता है, कोई specific समय की बात करता है, नहीं तो ऐसे अपरेल में कुछ भी, अपरेल के सुरवात भी हो सकती है, अपरेल के मद्द हो सकता है, अपरेल का, लास्ट भी हो सकता है, तो add the end of, यह बहुत अच्छा सा line है, जब भी कभी ऐसा question आए, तो आप ध्यान रखना, वहाँ add the end का use होना, क्योंकि एक specific point of time की बात करने लगता है, और एक definite article जब हम लगाते हैं, तो एक निश्चित समय की बात करता है, ठीक कई बार option ही नहीं देगा कि आप no error लगाईए, आपको error खोच के देना ही देना है, चाहें कुछ भी हो जाए, तो आप समल के रहिएगा, ठीक है, add the end of the, add the end of April, April के एक दम अंत में, ठीक है, अगला question देखते हैं, अगला question देखो आपके पास है, देखना थ्यान से, अगले question में हमने देखा यहां पर, एक देखो, no substitutions required, मतलब यह हमारे पास क्या substitute करने के लिए, पहले question यहां पर देदेता है, तो no improvement करना है, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, कह रहा है कि यह जो underline part हमने दिया है question में, इसको आपको क्या करना है, improve करके सही वाला दिखना है, अगर माल लिजी आपको सही लगता है, तो आप यह first वाले option में जहां no substitution required लिखा है, वो लगा सकते हैं, ठीक है, तो अब देखते हैं, यह पूरा हमारे पास question दिया कि हर paintings are way better, ठीक है, way better मतलब अच्छा होगा, ठीक है, than her sketches, ठीक है, उसके sketches से बहतर क्या है, उसकी painting है, अब आप देखो, अगर आपने adjective पढ़ रखा होगा, तो आप बहुत अच्छे से इसको समझे होगे, ठीक है, यहां लिखा है better, ठीक है, अब जब ER वाला word आता है, तो उसके साथ जो हमारा pair जुडता है, वो क्या रहता है, comparative degree में, than का use होता है, बहुत simple सा है, तो भीया यह जो improvement करना इस question में, वो हम क्या करेंगे, हम यहां पे use करेंगे, than का, सही option क्या होगा, than, अच्छा, अगर आपने SSC से related, अगर English grammar नहीं complete कर रखा है, तो आप इस number पे contact कर सकते हो, मैं यहां पी बता दिता हूँ आपको, ठीक है, इस number पे आप contact कर सकते हो, WhatsApp करके, साथ ही साथ आप tuition घर official app download करके, अपने English को एक next level पे ले जा सकते हो, तैयारी कर सकते हो, ठीक है, चलो, आगे देखते हैं, अगला देखना question दोस्त, अगला question हमारे पास क्या लिखा हुआ है, अगला question हमारे पास बहुत अच्छा सा लिखा हुआ है, फिफ्त number question, ठीक है, फिफ्त number question में भी देखो क्या करना है, यहां बहुत सावधानी से देखना, यहां पर क्या कह रहा है कि containing a grammatical error, एक error, अब देखो इसमें क्या किया गया, इन चारो option में आप देखो कहीं पर no error नहीं लिखा है, मतलब कि क्या करना है, error खोज के ही देना भी है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है, देख by the time, her father returns from the tour, ठीक है, टूर भी बोलते हैं, ठीक है, उसके पिता के टूर से मतलब की टूर से वापस आने तक, ठीक है, या आने तक या आने से पहले तक, ठीक है, उसने क्या किया होगा, उसने dance competition में participate कर लिया होगा, या कर चुकी होगी, अच्छा ये question बहुत पूछा जात है, एकदम alert रहे न, ठीक है, by the time का word यूज होगा, यहां मैं लिख देता हूँ, by the time लिखा जाएगा, ठीक है, by the time लिखा जाएगा, ये tense का question है, ठीक है, by the time के बाद इधर वाला हिस्सा क्या रहेगा, present indefinite रहेगा, ठीक है दोस्त, इधर वाला हिस्सा present indefinite रहेगा, और next वाला हिस्सा क्या रहेगा, future perfect रहेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो, by the time, her father returns from the tour, ये हिस्सा हमें present indefinite देख रहे है, अगला हिस्सा हमारा future perfect होना चाहिए, तो हमें will तो लिखा हुआ है, have भी लिखा हुआ है, यहां तक तो हमें idea लग जाता है, कि ये future perfect की ही बात कर रह पार्टिसिपेट में क्या होना चाहिए, ed लगना चाहिए, क्यों क्योंकि वहां have के बाद, will have के बाद क्या होगा, वोफ की third form लगेगी, जिससे हमें ये clear हो, कि हम यहां पे will have participated की बात कर रहे है, ठीक है, तभी तो ये future perfect दिखाएगा, आखिर future perfect की पहचान क्या है, future perfect की प पार्ट में है, सर हमारा जो गलती है, वो ये वाला पार्ट करेक्ट करेगा, ठीक है दोस्त, आगे बढ़ते हैं, ध्यान रखना जब भी आपको रूल्स पढ़ने की ज़रूरत हो, आप जा के टेउशन कर ऑफिस्यल पे, एससी इंग्लिस फॉर और एससी एक्जाम कोर्स को जॉइन कर सकते हो, ठीक है, वहाँ पे बहुत अच्छे से एक-एक बेसिक-बेसिक कॉंसिप्ट आपके क्लियर कराएगें, सारे चैप्टर्स कवर करा दिये गें, ठीक है, तो पार्ट साब दा फॉलॉइंग संटेंस में, यहाँ देखो, क्या कह रहा है, एरर कंटेंस करना ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, कंटेंग एरर, ठीक है, अब यह कोश्चन आप जब देखोगे, अगर आपने अच्छे से तैयारी कर रखी होगी, या इंग्लिस क्रैमर कहीं से भी पढ़ रखा होगा, तो आपको कोश्चन देखने से आइडिया लग जाएगा, अरे भ कोश्चन के गलती पे जाओ, एक तो लास्ट नाइट लिखा है, लास्ट नाइट हमेशा पास्ट इंडिफिनेट में लगता है, यह स्वैट तो ठीक लिखा है, वोव की सेकेंड फम, अब देखो, आप कहोगे, सर दा डांसर में कोई गलती नहीं, अच्छी बात है, बहुत लाइन में, तो समस्या क्या है, पहले यह समझो, आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, और नहीं पढ़ा होगा, तो सुनना, वर्ब को मोडिफाई कौन करता है, या वर्ब की विसेश्ता कौन बताता है, आप कहोगे, सर, हमने पढ़ रखा है, वोव की विसेश्ता, य या मोडिफाई एडवर्ब करता है, सर, यह जो डैंटी लिखा हुआ ना, डैंटी अभी क्या है ना, डैंटी अभी एक, आप कह सकते हो, डैंटी अभी एक एडजेक्टिव, जिसका मतलब होता है, सुनहरा या सौधिस्ट, लेकिन हम अगर इसी का एडवर्ब बना दें, ठ ठीक है, डैंटी ली, ठीक है, अगर हम इसी का एडवर्ब बना दें, सर, तो इस एडवर्ब का मतलब हो जाता है, सुन्दर्ता से, ठीक है, डैंटी ली का मतलब हो जाता है, सुन्दर्ता से, जैसे ही इसमें हम य जोड़ देते हैं, या इस तरीके के स्पालिंग बना देते D A I N T I L Y तो ये हो जाता है सुनतरता से आप sentence देख के समझ जाओगे सर यहाँ Adverb वाली दिक्कत है और ये कब समझ पाओगे जब आप अच्छे से अपने English को cover कर पाए होगे तो मेरी बात फिर आप सुन सकते हैं कि जैसा मैंने आप से कहा कितनी चालाकी से इस question में ये पूछ लिया गया कि बताओ spelling error पहली बार जब इस question को मैंने देखा न तो मैंने भी सोचा रहे यारे तो error का question पूछ रहा है लेकिन नहीं यहां जब मैं आके पहुचा तो हमें ये पता चला कि भीया ये spelling error के question पूछ रहा है तो देखो लिखा हुआ he wrote his dairy ठीक है in code so that nobody could understand it क्या रहा कि उसने क्या किया उसने एक diary आप तो dairy को dairy ही पढ़े होगे पहली बार में dairy को sorry dairy जो यहां लिखा है उसको आप dairy ही पढ़े होगे क्योंकि मैंने भी पढ़ा था इसलिए मैं आपको बता रहा हूं इसलिए nobody nobody could understand it code में वो लिखा था ठीक है इसलिए कोई कुछ समझ नहीं पा रहा था अब देखो इसमें गलती क्या हो गई जो question था यह spelling का error था यहां से आपको hint मिलता कि spelling का अंतर है तो जो डेरी होता ना डेरी जो दूद वाला मिल्क से रिलेटेट रहता है वो यह डेरी है ठीक है और जो डाइरी होती उसकी spelling भाई इसको आगे पीछे कर लो ठीक है यह होती है लिखने वाली डाइरी जो पुस्तक बनती है तो यह डाइरी लिखेगा डेरी नहीं लिखेगा ठीक है अपनी डाइरी उसने कोड में लिखी है समझ में आया तो बहुत अंदार कोश्चन था बहुत अच्छा लगा पहली बार मैंने भी गलत किया था इसकोश्चन को इसलिए आपको थोड़ा और अच्छे से थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूं ठीक है तो जब जब आप यहां पर इंस्ट्रक्शन आपको मिले ठीक है तो बड़े ध्यान से इनके इंस्ट्रक्शन को पढ़ा करो देन आफ्टर आप कोश्चन पर अपलाई किया करो ठीक है आगे चलते हैं अगला कोश्चन देखेंगे अगला कोश्चन देखेगा आपके पास अगला कोश्चन है विल लिजी वापस हमारा आगमन हो गया ठीक है वह एक्सेप्ट कर लेता है तोड़ा साहा देखना आप ध्यान से अंडरलाइन पार्ट या कॉस्टन से हमें समझ में आगा कि यह अंडरलाइन जो पार्ट है वह यही है ठीक है अंडरलाइन पार्ट हमारा यही है ठीक है तो अब देखो यहां कॉस्टन में क्या लिखा हुए लिखा दा यूज ऑफ कैमिकल्स इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स ठीक है बिगेन आफ्टर दा ग्रीन रेवलेशन के रहा है जब हरित करांती हो गई थी ना तभ करेंगे को ध्यान से आप पढ़िएगा आप से क्या पूछन पूछना चाहरा है इन केमिकल्स इंसेक्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स में तो कोई दिक्कत नहीं है यहां तक की लाइन में हमें कोई दिक्कत नहीं हो रही है हमारी जो समस्या है वो दा यूज यूज तो देखो इसमें जो हमें एक context इसमें समझ में आ रहा है ठीक है यहां पर यूज़ लिखा हुआ है प्रैक्टिस लिखा है आप इसके प्रियोगों के बारे में बात करें देखो एक चीज इंप्रूमेंट के question से सीखने की कोशिश किया करो आप लो कि जहां यह वर्ड लिखा ना दा यूज़ अफ इसी के जैसा कुछ हमें alternative इसका लेकर लाने पड़ता है ठीक है अगर यहां नो इंप्रूमेंट वाल करने की करने के लिए ठीक है हम यूज़ेश करते हैं ठीक है यूजवेश करने की को क्रूब करने के लिए so that कि वो question को fit भी बैठे वैसे अगर ये usage न होता न तो ये use of एक दम correct रहता है इसमें कोई गलती नहीं निकाल पाता है लेकिन चुकि यहाँ पे uses दिया है तो इस context में हम कह सकते हैं कि सबसे बहतर जो line हमारे लिए बढ़िया और best बैड़ेगा वो क्या रहेगा वो uses रहेगा ध्यान से रखना usage ठीक है अब ये सीख चुकिए आपकी question के according improvement करना रहता है तो ये आपका ध्यान हमेशा इस type के questions पे रहना चाहिए बाकि आप कर कुछ भी सकते थे अगर यहाँ no improvement लिखा होता ना तो no improvement की तरफ भी चले जाते हैं लेकिन अब दोनों के alternative में कोई एक option तो हमें लेना ही लेना है तो जब कोई एक option हमें लेना ही लेना है तो हम सबसे बड़ा और सबसे best option select करेंगे ये first वाला आईए आगे बढ़ते हैं ये छोटे छोटे अंतर ना कभी कभी घातक हो जाते सॉल्व करते वक्तिक है देखो question में हमारे पास एक फ्रेजल वर्प की बात हुई ठीक है एक तरीके से आप कह सकते हो कि यह सर वो कैब वाला पार्ट आ गया है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है एक लिखा gets after a gets about gets along gets on सबसे पहले इनकी आप मेनिंग लिख लो ताकि आपको यह clear हो कि यहां क्या लगाना है without विए कोस्टन सही नहीं हो पाएगा आप भी जानते हो मैं भी जानता हूं तो gets about की मेनिंग लिखना इसका मेनिंग होता है move around ठीक है क्या होता है इधर उदर चलना फिरना ठीक है move around ठीक है move around या फिर travel आप बोल सकते है ठीक है travel various places अदला गजाहों पर घूमने जाना gets after की मेनिंग देखोगे तो इसका मेनिंग होता है आलोचना करना क्रिटिसाइज करना ठीक है आलोचना कि अलूचना ठीक है gets along के अगर मेनिंग देखोगे तो आगे बढ़ना होता है या मिल जूलकर रहना होता है लिख लेना आगे बढ़ना या मिल जूलकर रहना ठीक है कि अरुनिमा अच्छा जब तक आपको फ्रेजल वर्ब की मीनिंग नहीं पता रहेगी कोशन लगाना बहुत टफ रहेगा क्योंकि दो वट दे दिया वर्ब और एक प्री पोजिशन क्या कर लेंगे आप आप सेंस कुछ कंप्लीट ही नहीं कर सकते अच्छा यह सेंस लगा ले कोर्स बना कि रख दिया गया उसको अगर आप देख लेंगे ना तो सारे ससी एक्जाम के लिए जितने भी इदर ससी के एक्जाम हम पॉइंट कर रहे हैं जैसे स्टैनों सीप्यों सीजियल सीचल म्टीएच जीडी सारे एक्जाम के लिए और यह कोर्से जो ना वनियर की वै यहां पर अरोनीव १ुरिंग्व वैकिशन अपनी चुट्टी के समय में यहां चला मैं वहां चला मय उधर चला में उधर चला को मतला थीक ध्यान रखना 2030 का जितना भी प्रीविएस येर का कुश्चन है सीपीयों का 2030 पहले मैं आपसे सॉल्ब करा रहा हूं ठीक है तो अच्छे से करिएगा मज़ा आने वाला है ठीक है यह हमारे पास चार ऑप्षन अच्छा मजबूरी यह भी है कि इंप्रुमेंट का कोई आप्षन नहीं आपको इंप्रुमेंट करना ही करना पड़ेका देखो लिःखा लुआ लोट्स ओफ किड्स वास विजुलाइज्ट ठीक है वाज विजुलाइज्ट ग्रोशिंग दे र पहुचा तो जब बस पहुचा तो बहुत सारे बच्चे क्या कर रहे थे रोड क्रॉस कर रहे थे अब आपना देख लो यहां पर मैंने अभी आपको बताया कि भी यह जो वाजवर है ना आप ध्यान रखना कि जैसा हमें कोश्चन लिखा हुआ मिलता है हमें उसी टाइप में इंप्रूमेंट करना रहता आप ऐसा तो नहीं करेंगे ना कि यहां वाज की बात हो रही थी तो यहां हैब में चेंजिस कर लें इस बात को आप सीखो इससे पहले भी मैंने आपको वही सीखाने की कोशिश की है जैसा लिखा ना तो वाजवर में ही चेंजिस करने की बात कर हैं कि sentence sense पूरा past की तरफ जा रहा है तो भाया मेरे आप एक ही काम करना आप यहां वाज देखो कह रहा है lots of kids lots of kids के according तो वहां पर वाज होगा नहीं आपको पता है अधिक लोगों को दिखाने के लिए वाज वर में कौन सही होता है वर सही होता है तो बिना कुछ सोचे समझे आप क्या करोगे आप लगाओगे वर सीन ठीक है option कौन सा correct होगा सर यहां पर वर सीन एकदम correct होगा इसकी अलावा और कोई option नहीं लग सकता है चलिए दोस्त उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बाते समझ में आ रही होंगी अगर आप इस course से जुड़ना चाहते हैं तो आप जरूर जुड़ें ठीक है क्या करना पड़ेगा इस course से जुड़ने के लिए मैं एक batch वहाँ पर बना दिया हूँ ऐस सी एक्जाम ठीक है इंगलेश बने का उस पे sum Äl aba दिखा मिलेगा या नहीं मिलेगा थि पह Sóँ इस को छाहें इंगलिश का ही एक्छाम जिसकी वेलिएशन रहेगी वन इयर तक ठीक है जिसकी validation रहेगी 1 year तक तो आपको क्या करना रहेगा आपको ये tuition घर official app download करना रहेगा ठीक है आपको ये tuition घर official app download करना पड़ेगा साथी साथ दिये का नंबर पे आप WhatsApp करके चीजे पोच सकते हैं 9628740733 बाकि इस YouTube चैनल पर SSC Stano की SSC Stano CHSL, CGL, MTS चितने भी exam होते हैं SSC के थो उनके सब के previous year के question मैं इसी तरीके से आप से हर समय solve कराने आता रहा हूँ अब की बार का target है CPU 2023 पूरा ठीक है चलिए दोस्त, उम्मीद करता हूँ मेरी बाते आपको समझ में आयोंगी, अच्छे से आपका ये clear हुआ होगा पूरा thank you, take care, Jai Hind